हेलो नमस्कार मेरे नाम है अबनाश राप सभी का हमारे चैनल पे दोस्तों स्वागत है आपको पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड में जॉब चाहिए जॉब चाहिए तो मैं आपको दिलवाता हूँ अगर मैं नहीं दिलपा पाया तो आपको जखा अश्रफ दिलवाएंगे जखा फिक्सर है ना आजकल पाकिस्तान में उनका बोल बाला है रोजगार यू बाटे जा रहे है रोजगार यू पर यू बाटे जा रहे है और उसकी eligibility criteria में जो पहला नंबर है ना वो है फिक्सर की वो अगर आप फिक्सर है तो सबसे पहले आप लाइन में खड़े हो जाईए औ और आपको तुरंत जॉब देंगे जॉब देने वाले कोन है मुहमद अफीज जका अश्रफ आपको जॉब देंगे इससे बढ़िया cricket board और क्या हो सकता है पाकिस्तान cricket board में जो c word आता है ना उसमें comedy लिख दे या पिर चूतिया लिख दे यह दोनों काम करेगा क्योंकि काम तो बिल्कुल वैसा ही कर रहा है पाकिस्तान में लेजंड्स पे लेजंड्स भड़े पड़े हैं एक लेजंड्स को हम जाना करते थे बहुत सारे जिनकी क्रिकेटिंग सैंस की और क्रिकेट जैसा उन्होंने मैदान पर खेला है पूरी दुनिया तारीफ करते हैं और कुछ क कर गए पाकिस्तान के लिए अच्छा सर्विस किया हुए है वो इस समय जिल्लत वाली जिन्दगी जी रहे है या फिर अगर उनको पी टीबी स्पोर्स ने एरवाई ने अगर जॉब दिया हुआ है तो वहां पे अराम से जॉब करके अपनी फैमिली चला रहे है लेकिन फिक अगर को खेलना चाहिए और किसको नहीं केलना चाहिए ठीक है अब सलमान बट जो यूटूब चैनल पर बैठे वह रहते था वह बताएंगे कि किसको टीम में लेना चाहिए और किसको नहीं तो मेरे खयाल से जो अपकमिंग जनरेशन है पाकिस्तान के मैं उनको यह बताना चाहता हूं कि आपको जब भी मौका मिले पाकिस्तान के लिए खेलने के लिए जल्दी से आप फिक्सिंग कर लो फिक्सिंग करने से होता यह है कि आपको फ्यूचर इंवेस्टमेंट है फिक्सिंग अगर आपने फिक्सिंग कर ली तो फिक्सिंग में जाके आप पाकिस्ता पर ऐख देश के इमोशन को बेचना पड़ेगा एक दो बार आपको जेल भी जाना पड़ सकता है वो भी आप कर लें लेकिन फूचर इंवेस्टमेंट है पाइचर इंडिया में होता तुम मेरे प्लेर के बारे में क्यों बोल रहे हो बाई तेरे प्लेयर ने तो दुनिया में थूथू कराई है आज पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड का अगर हर कोई मजाक उड़ाता है तो तेरा तो सरकस बना हुआ है तमाशा बना हुआ तमाशबीन बन गए हो और इस मामले में भी तुम डिफेंड कर रहो अपने प्लेयरों को तेरे पास लेजेंड नहीं है क्या पाकिस्तान के पास बाई इतने बड़े बड़े क्रिकेटर पाकिस्तान में हुए हो लमाफ करे मैं बता रहा हूँ ठीक है, इतने बड़े-बड़े किरकेटर हुए है वहाँ पे लेकिन वो लोग जिल्लत वाली जिन्दगी जीर है अभी, जिल्लत वाली जिन्दगी जीर है, फिक्सरों की तो मौझ है तो उन मौझ लेने वालों को मेरा सल्यूट हाब आई सल्यूट है गजब, thank you very much.